दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि dream11 में credit Kya hota hai. बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आया है, तो इसको समझ लीजिए। अगर आप dream11 खेलते हो तो आपको credit के बारे में जानना बहुत ही आवश्यक है या बहुत ही ज़रूरी है। अब dream11 में credit को समझने के लिए मैंने dream11 ऐप को ओपन किया हुआ है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि यहाँ पर यहाँ पर देखिए एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँ, यहाँ देखिए क्या क्या है, क्रिकेट है, कबड्डी है, फुटबॉल है, बास्केटबॉल है। तो मैं यहाँ केवल आपको क्रिकेट के बारे में समझा दूंगा तो आप आसानी से credit को समझ जाइएगा क्या होता है credit point. ठीक है, तो हम क्रिकेट के अंदर में हैं, यहाँ पर हम जो है ना एक टीम को देखते हैं। ठीक है, ये देख लीजिए, ये टीम ठीक है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये जो है ना, ये टीम देख लीजिए, P N X I versus P W X I, इसको हम लोग क्लिक करते हैं। सबसे पहले जो है ना हम इसको यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जो है नीचे में आप देखो, यहाँ पर देखो नीचे में देखो यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, क्रिएट टीम। क्रिएट टीम को यहाँ पर हमको क्लिक करना है। क्रिएट टीम को हम लोग यहाँ पर क्लिक कर देते हैं इस तरह से। अब यहाँ पर आपको जो है ना मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखिए credit लेफ्ट लिखा हुआ, देखिए हर मैच में टीम बनाने के लिए आपके पास 100 credit होते हैं, देख रहे हो ना, 100 credit. ठीक है, तो आपको यहाँ पर क्रिकेट है तो 11 प्लेयर सेलेक्ट करते समय आपको ये 100 credit जो है ना इस्तेमाल करना होगा। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, यहाँ देखिए, ये देखिए जो भी प्लेयर्स होते हैं उनके सामने उनका credit point लिखा होता है। जैसे वी नागराजन, इनका credit point है 7.0, इसके बाद एस आनंद का credit point है 6.5। तो जैसे जैसे आप अपना यहाँ पर टीम चूज करोगे आपका credit point कम होता जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पर मान लीजिए हमने एक टीम चूज किया बी नागराजन को, इसका credit है 7.0, मैंने इसको चूज, एक मिनट रुकिए, हाँ इसको मैंने यहाँ से चूज कर लिया। तो देखिए 100 में से 7 चला गया तो कितना बचा, 93 credit लेफ्ट। यहाँ देखिए लिखा हुआ क्या, 93, पहले 100 था अब 93 हो गया। तो जैसे जैसे आप उसको इस्तेमाल करते जाइएगा वो आपका ख़त्म होगा। जो प्लेयर ज़्यादा वैल्यूएबल होता है, ठीक है, उसका credit point थोड़ा ज़्यादा होता है। आपको टीम बनाते समय ध्यान रखना है कि इस 100 credit को इस्तेमाल करते हुए ही आपको टीम बनाना है।
ठीक है, अब यहाँ पर अब जैसे कि यहाँ पर बैटमैन में हम जैसे जैसे चूज करेंगे, ये मान लीजिए ऐसे चूज कर लिया तो आप देख रहे हो यहाँ पर कि आपका जो है ना, यहाँ देखो यहाँ पर आपका credit जो है ना कम होते जा रहा है, 100 से घट के 69.5 हो गया है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर इसको यूज कर रहे हैं, चूज कर रहे हैं, इसलिए ये कम होता जा रहा है। तो यहाँ पर ऑलराउंडर में, यहाँ पर हम लोग जो है ऑलराउंडर में जाएंगे, फिर से टीम अपना चूज करेंगे और फिर यहाँ बॉलर में जाएंगे, अपना चूज करेंगे। ठीक है, तो आप देखोगे कि आपका यहाँ पर कभी-कभी तो पूरा credit जो है आपका चला जाता है या फिर अंत में कुछ बच भी जाता है। तो हमने तो यहाँ पर अपना सारा टीम सेलेक्ट कर लिया है, उसके बावजूद भी यहाँ पर आप देखो कि आपका 13 credit बच गया है। लेकिन कभी-कभी कोई भी credit नहीं बचता है, बल्कि और भी ज़्यादा credit point की आपको आवश्यकता पड़ जाती है। तो यहाँ पर चूँकि हमने ऐसे प्लेयर सेलेक्ट किए हैं जिसका credit point जो है पहले से ही बहुत कम है, इसलिए यह जल्दी बन गया और आपका कुछ credit point जो है बच भी गया। तो ये आपका टीम बनाते समय जो है इसका यूज होता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप अगर अच्छा प्लेयर चूज करते हो तो उनका credit अगर ज़्यादा होता है तो आप मजबूरी में उसको चूज नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपके पास जो है credit लेफ्ट नहीं होता है, credit जो है आपके पास बचा हुआ नहीं होता है। समझ लो एक तरह का credit point है, 100 आपको मिलता है टीम बनाने के लिए, बस उसके अंदर में ही आपको अपना प्लेयर चूज करना है। इस चीज़ को आप समझ लीजिए एक तरह का बाउंडेशन है, आप इसको हमेशा याद रखें। यहाँ पर हमने अपना पूरा प्लेयर सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ 13 credit बच गया है, इसका कोई हमको ज़रूरत अब नहीं है। हम, हम यहाँ से जो है नेक्स्ट करके अपना जो भी है यहाँ से अपना वाइस कैप्टन कैप्टन चूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर जो है हम अपना इसमें चाहें तो अपना कॉन्टेस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो credit point का मेन मकसद वही है, आपका प्लेयर चूज करवाना 100 पॉइंट के अंदर, 100 credit point के अंदर। अगर आप dream11 में ज्वाइन करना चाहते हो तो मेरे रेफरल कोड का इस्तेमाल कीजिए जो कि video के डिस्क्रिप्शन में है, ताकि आपको सारा बेनिफिट और कैश बोनस वगैरह मिलता रहे। Thank you.